मार क्या होता है, स्पोर्ट क्या होता है, एंगल क्या होते हैं, अलग तरीके से आप अपने मेथेड को किस तरीके सुदार सकते हो, मोनलोग क्या होता है, इंप्रोवाइशन क्या होता है, इमाजनेशन क्या होता है, सेंस मेमरी क्या होता है, सब्जेक्टिव स्टडी क्या होता कितने सारे चैप्टर हैं दोस्तों जो हर स्टूडेंट को हम लोग बारीकी से उसको प्रॉपर एंगल से प्रॉपर तरीके से उसको उसके साथ प्रैक्टिस करके खुद भी उस स्टूडेंट के साथ practice करके हम लोग उसको सिखानेकी कोशिस करते है, क्यों करते हैं? क्योंकि दोस्तों हर student हमारे लिए अनमोल है हर student हमारे लिए بहुत special है क्योंकि दोस्तों, अगर आप नहीं सीखोगे अगर आप तरक्की नहीं करोगे तो हमें हमें बड़ा दुख होगा इसलिए दोस्तों हमने ये कोशिश की है कि जो भी student हमें enroll करता है जो भी student हमें join करता है उसको हम सोचते हैं कि उसके साथ practice करके उसके साथ manjpara की बारी बारी से देख सकते हैं जिसके ये frame में ये लड़की आप देख सकते हैं ये frame से कढ़ जा रही है उसको बार बर फ्रेम में बुलाए जा रहे हैं कि आप फ्रेम में आप रेट कई स्टूइट को डर लगता है घर राट होता है हर तरीके से आपको सिखाये जाएगा आप सुन रहे हैं गुरू बिपन कुमार को